नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनीष, आप देख रहे हैं Cloud Techy. दोस्तों आज एक नया प्लेलिस्ट क्रिएट किया हुआ है जिसका नाम है Office 365 admin centre. Guys इसमें हमें बहुत सारे टॉपिक को कवर करने की कोशिश किया है। तो गाइज थोड़ा सा इसका इंट्रो और थोड़ा उसके बारे में हम एक बार जान लेते हैं Office 365 के बारे में। Then उसके बाद से मैं वन बाय वन आपको सारे वीडियोज़ में आपको अपलोड करूंगा अपने यूट्यूब चैनल पे। तो चलिए एक बार हम देख लेते हैं इंट्रो Office 365 admin centre का। तो गाइज आप देख सकते हैं कि जो हम टॉपिक कवर करने वाले हैं वो टॉपिक है बैकग्राउंड, Office 365 का बैकग्राउंड, मतलब उसके बारे में थोड़ा पढ़ेंगे, overview of Office 365 admin portal, Office 365 का सेटिंग के बारे में पढ़ेंगे, हैंडलिंग your users यानी कि यूजर्स कैसे हैंडल किया जाता है उसके बारे में हम थोड़ा पढ़ेंगे इसमें, एडिंग अ कस्टम डोमेन इसके बारे में थोड़ा हम पढ़ेंगे, कस्टम डोमेन को कैसे हम यहाँ पे सेट करते हैं उसके बारे में थोड़ा हम जान लेंगे। उसके बाद लाइसेंसिंग के बारे में पढ़ेंगे और एड ऑन कैसे किया जाता है उसके बारे में थोड़ा हम ओवरव्यू करेंगे, ठीक है। उसके बाद Skype for business admin centre के बारे में बात करेंगे। गाइज आपको बता देना चाहता हूं कि स्काइप फॉर बिजनेस वो नाम चेंज हो गया है, अब वो माइक्रोसॉफ्ट टीम्स हो गया है। तो उसके बारे में कुछ एडमिन सेंटर में जाके हम उसको कैसे परमिशन लगाए जाते हैं, कैसे चैनल क्रिएट किया जाता है, कैसे private and public channel create किए जाते हैं, तो सारे चीज़ें मैं एक बार इस चीज़ों को कवर करने की कोशिश करूंगा इस वीडियो में, ठीक है। उसके बारे में एक्सचेंज एडमिन सेंटर के बारे में बात करेंगे गाइज, ऑनलाइन एक्सचेंज का बात करेंगे। उसके बाद शेयर पॉइंट के बारे में बात करेंगे, शेयर पॉइंट एडमिन में कैसे यूज़ किया जाता है, साइट वगैरह कैसे यूज़ की जाती है, और कुछ यूजफुल रिसोर्सेज के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो गाइज इसका ये बैकग्राउंड है Office 365 का, जिसमें आपको दिखाया गया है कि ये Office 365 एक ऐसा प्रोडक्ट है माइक्रोसॉफ्ट का जिसमें ये सारे प्रोडक्ट आप ऑनलाइन एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। माइक्रोसॉफ्ट ने आपका अलग अलग प्रोडक्ट को डिफाइन किया हुआ, अलग अलग कैटेगरी में डिफाइन किया हुआ है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि Office 365 देखिए यहाँ पे Excel, PowerPoint, Word, Outlook, OneDrive, SharePoint, Exchange और वन नोट, एक ये एक पैकेज है जो माइक्रोसॉफ्ट ने एक ही Office 365 के अंदर सारे चीज़ें इंक्लूड किया हुआ है। तो थोड़ा इसकी बैकग्राउंड है और what is Office 365 आप देख सकते हैं यहाँ पे, इसके बारे में थोड़ा सा हम पढ़ लेंगे।
और यहाँ पे देखिए आप, यहाँ पे लिखा हुआ है कि few notes about the Microsoft Office 365 home and suite bar, ठीक है। इसको कैसे कैसे यूज करना है यहाँ पे थोड़ा सा ओवरव्यू मैं आपको दे देता हूँ, बाकी प्रैक्टिकली मैं नेक्स्ट वाले वीडियोस में करेंगे, ठीक है। ये जो डॉट्स बने हुए हैं गाइज, यहाँ पे और 9 डॉट्स बने हुए हैं, यहाँ से आप ये ऐप लॉन्चर है, यहाँ पे क्लिक करने के बाद में इस टाइप्स के आपके इस टाइप का सारे ऐप आपको यहाँ पे शो करेंगे। Outlook, OneDrive, Word, Excel, PowerPoint, OneNote, SharePoint, Teams, Yammer, Dynamics 365, Flow है, एडमिन है, यहाँ पे सिक्योरिटी एंड कंप्लायंसेस है। अगर आपके पास एडमिन राइट है, आपके पास ग्लोबल राइट है, तो आपके पास ये दो ऑप्शन आपको वहाँ पे शो होगा, दो नहीं होगा, एक ही ऑप्शन शो होगा एडमिन का, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं यहाँ से कि अलर्ट्स के बारे में। माइक्रोसॉफ्ट यहाँ पे दिया हुआ है, जो यहाँ पे एक बेल आइकन देख रहे हो आप यहाँ पे, ये अलर्ट्स है, यहाँ पे आप अलर्ट्स लगा सकते हो, ठीक है। उसके बाद से जो नीचे एरो दिखा हुआ है इंस्टॉल ऑफिस ऐप्स, इस पे क्लिक करने से आपको माइक्रोसॉफ्ट का जो ऑफलाइन वर्जन है वो आप वहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हो, जिसमें आप एक्सेल, वर्ड, पावर पॉइंट, एक्सेस, ये सारे चीज़ें आप ऑफलाइन में यूज कर सकते हो उसको, ठीक है, एज ए डेस्कटॉप ऐप है, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ पे फीडबैक है, यहाँ से आप फीडबैक वगैरह दे सकते हो आप। फिर यहाँ से हम बात करें इसकी सेटिंग की, तो यहाँ से आप एज ए यूजर्स की बता रहा हूँ मैं, एज ए यूजर जो Office 365 यूज़ करता है उसके लिए यहाँ पे दिया हुआ है कि आप देख सकते हैं यहाँ पे सेटिंग्स में जाके आप सारे सेटिंग कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। उसके बाद से यहाँ पे अपना जो एम ए लिखा हुआ है, यहाँ पे अपना फोटोग्राफ्स लगा सकते हो, यहाँ पे अपना प्रोफाइल फोटोग्राफ लगा सकते हो, यहाँ पे लिख सकते हो कुछ, ठीक है। स्काइप फॉर बिजनेस के बैकग्राउंड में जान यहाँ पे हम बात करते हैं तो यहाँ से आप कॉल कर सकते हो, ग्रुप कॉल कर सकते हो, वीडियो कॉल कर सकते हो, ऑडियो कॉल कर सकते हो। यहाँ से कुछ अटैचमेंट किसी को भेजना है वो भेज सकते हो, इंटरनल टीम, इंटरनल ग्रुप बना के उसके साथ चैट कर सकते हो, आप मल्टीपल लोगों के साथ एक साथ बात कर सकते हो। आप देख सकते हैं यहाँ पे थोड़ा मैं आपको दिखा देता हूँ what is Skype for business. Skype for business क्या है इसके बारे में ये दिया हुआ है, देखिए यहाँ पे see the online status of the teams member, आप ऑनलाइन स्टेटस चेक कर सकते हो अपने टीम मेंबर्स के। Connect with colleague through instant messaging, अपने कोलीग के साथ आप मैसेजिंग कर सकते हो। यहाँ पे मेक ऑडियो और वीडियो कॉल्स, यहाँ से वीडियो कॉल्स और ऑडियो कॉल्स दोनों कर सकते हो गाइज। आप होस्ट ऑनलाइन मीटिंग भी यहाँ से क्रिएट कर सकते हो और शेयर एंड ट्रांसफर फाइल कर सकते हो अपने कोलीग के साथ में, ठीक है। Records your audio and video calls कर सकते हो आप किसी को।
आप किसी को कॉल कर रहे हो अपने इंटरनल टीम के साथ में, उसकी वीडियोस एंड उसकी ऑडियोस को आप अपने सिस्टम पे रिकॉर्ड कर सकते हो और यहाँ से सेटअप डायलिंग कॉन्फ्रेंसिंग कर सकते हो, लेकिन इसके लिए आपके पास में नंबर होना चाहिए, तब जाके ये डायल अप सेटअप होगा ये, अदरवाइज नहीं होगा। आप सी वेब के थ्रू ऑडियो एंड वीडियो कॉल कर सकते हो, ठीक है। अपना डेस्कटॉप को शेयर कर सकते हो, शेयर योर डेस्कटॉप, यानी कि आप एक दूसरे को अपना डेस्कटॉप को शेयर कर सकते हो, अपना स्क्रीन शेयर कर सकते हो, आप एक पर्टिकुलर ब्राउजर भी शेयर कर सकते हो, ठीक है। आप यहाँ पे वाइट, अगर आप क्लासेस करवाते हो इंस्टीट्यूट वगैरह में क्लासेस या जो भी टीचर्स होते हैं ये बहुत ज़्यादा यूज करते हैं वाइट बोर्ड, ठीक है। वाइट बोर्ड के थ्रू अपने क्लासेस वगैरह आप ले सकते हो। यहाँ पे यहाँ पे save note your one notebook, यहाँ से जो भी आप चीज़ सेव करोगे वो सिंक हो जाएगा ऑनलाइन, यानी कि आपको ऑनलाइन देखना शुरू हो जाएगा। अब मैं थोड़ा सा एक्सचेंज बैकग्राउंड के बारे में बात कर लेता हूँ। गाइस ये एक्सचेंज ऑनलाइन है, आप इस तरह से आपको मेल दिखेगा, ये पूरे मेल आपको एक्सचेंज के साथ कनेक्टेड है, एक्सचेंज ऑनलाइन के साथ में। तो एक बार देख लेते हैं व्हाट इज एक्सचेंज, ठीक है। गाइस एक्सचेंज आप यूज करते हो तो इस तरह से आपको आउटलुक का पूरा लुक मिलता है, यानी कि ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों का लुक बिल्कुल बहुत ही कूल लुक आपको देखने को मिल सकता है वहाँ पे जब आप एक्सचेंज ऑनलाइन यूज करते हो, ठीक है। उसके बाद शेयर पॉइंट की बात करें तो शेयर पॉइंट बैकग्राउंड की बात करें तो यहाँ पे आप कस्टम अपना वेबसाइट वेब क्रिएट कर सकते हो, यानी कि अपना वेबसाइट बना सकते हो कस्टम, ठीक है। आप इस तरह से आप शेयर पॉइंट पे अपना जो है फोटोग्राफ्स, फाइल्स वगैरह एक दूसरे को शेयर कर सकते हो, यानी कि इंटरनल एंड एक्सटर्नल आप ऑर्गेनाइजेशन में अपनी फाइलें को शेयर कर सकते हो, उस पर परमिशन लगा सकते हो। तो ये सारे चीज़ कवर करता है शेयर पॉइंट में। कुछ इंपॉर्टेंट मैं आपको बताता हूँ ब्राउजर के बारे में, जो ब्राउजर ये सपोर्ट करता है, यानी कि इंटरनेट एक्सप्लोरर 11, ये देखिए क्या लिखा हुआ है, still the best for all features and functionality when using Office 365 and SharePoint. यानी कि इंटरनेट एक्सप्लोरर एक बहुत ही अच्छा ब्राउजर है जिसमें आपको बहुत ही स्मूथली काम करने को मिल जाता है और शेयर पॉइंट आप Office 365 अगर यूज़ करते हो तो, ठीक है। इसके बाद आप दूसरे नंबर पे आता है फायरफॉक्स, यानी कि most of the features and functionality Firefox can work better than Internet Explorer, okay, when designing, developing and SharePoint at the time because it is a browser made for web development, ठीक है। ये भी बहुत ही अच्छा ब्राउजर है जिसमें आप Office 365 के बहुत सारे फीचर्स को आप इनेबल कर सकते हो, ठीक है। एज है उसमें कर सकते हो आप, और बाकी ये जो क्रोम वोरोम है वो ज़्यादा चीज़ें आपको मतलब कि करने नहीं देता है। बाकी क्रोम भी बहुत ही अच्छा सॉफ्टवेयर है, आप वेब वेब ब्राउजिंग है जिसके थ्रू आप कोई भी चीज़ आप यूज़ कर सकते हो। बट इसको फोर माइक्रोसॉफ्ट ने इसको रखा हुआ है फोर्थ नंबर पे, ठीक है।
उसके बाद हम बात करते हैं ओवरव्यू 365 एडमिन पोर्टल की। तो गाइज एडमिन पोर्टल क्या है, what is the admin portal? तो हम बात करते हैं the Office 365 admin portal is a central place to administrator your organisation account. यानी कि एक एडमिन यहाँ से ये सारे चीज़ एक्सेस कर सकता है, यानी कि आप यहाँ से यूजर्स क्रिएट कर सकते हो, यहाँ पे ग्रुप क्रिएट कर सकते हो, यहाँ पे रिसोर्सेज आप लगा सकते हो, यहाँ पे बिलिंग देख सकते हो, यहाँ पे सपोर्ट माइक्रोसॉफ्ट से सपोर्ट ले सकते हो, फिर सेटिंग में जाके आप सेटिंग वगैरह कर सकते हो, रिपोर्ट्स जनरेट कर, कर सकते हो कि अपने ऑर्गेनाइजेशन में कितने आपने इंटरनल और एक्सटर्नल मेल आप कौन से यूजर कितना मेल सेंड कर रहा है, वो सारे रिपोर्ट्स आप जनरेट कर सकते हो, उसकी हेल्थ चेकअप कर सकते हो। और यहाँ पे जाके एडमिन सेंटर के अंदर जाके आपको बहुत सारा ऑप्शन मिलेगा, इसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। गाइस एडमिन पोर्टल को आप ओपन कैसे करोगे, तो ये देखिए यहाँ पे एक एडमिन का एक आइकन बन जाता है। जब आप लॉगिन करते हो Office 365 अकाउंट से, तो ये यहाँ पे लॉगिन बन जाता है, उसके थ्रू आप लॉगिन कर, कर सकते हो वहाँ पे क्लिक करके। तो आप देखिए यहाँ पे एरिया दिया हुआ है, आप पर्पस दिया है, what is the admin portal, यानी कि गेटिंग स्टार्टेड पेन, यानी कि उसका पर्पस क्या है। This pane is available for the 30 days, it includes link and wizards to get you started using Office 365, including links to video, a setup wizard and software to download. Okay, इसकी डैशबोर्ड की बात करें बात करें तो this is the landing page for the Office 365 administrators. You can see quick overview of your services, health and uses and access help, helpful resources for administrating Office 365. For more information to see service health. यहाँ पे जाके आप सर्विस हेल्थ में आप देख सकते हो कि आपका एक्सचेंज का, Office 365 का ये सारे चीज़ें हेल्थ आपको शो करेगा कि कौन सा हेल्थ हेल्दी है आपका सर्विसेज में, ठीक है। सेटअप की बात करें तो this page provide step by step setup guideline and include options for basic and custom setup. यानी कि सेटअप में जाके आप यहाँ पे डोमेन वगैरह अपना उस पे सेटअप करना चाहते हो तो आपको स्टेप बाय स्टेप वहाँ पे गाइड भी मिल जाता है और वहाँ से आप अपना डोमेन को यहाँ पे सेटअप कर सकते हो। यूजर्स एंड ग्रुप्स की बात करें तो ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है this is the central place to do most task related to users and groups. You can add, edit और delete user, reset password, assign licenses, set up security groups and manage any delegated administrator. You can also use the page to set up the single sign on and directory synchronization. For more information see users account management. यानी कि यूजर्स एंड ग्रुप्स के अंदर जाके आप क्या कर सकते हो, यूजर को ऐड कर सकते हो, उसके एडिट कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो, रीसेट पासवर्ड कर सकते हो, असाइन लाइसेंस कर सकते हो और वहाँ से सिक्योरिटी ग्रुप भी क्रिएट कर सकते हो। यहाँ पे ग्रुप आप बना सकते हो, security group, email security group, और उसके बाद से नॉर्मल आपका जो इंटरनल ग्रुप बना बनाते हो आप, उस तरह का आप ग्रुप बना के आप एक दूसरे से आप बात कर सकते हो, ठीक है। और डोमेन्स में बात करें तो लिखा हुआ है इसमें, देखिए यहाँ पे this is the central place to manage your Office 365 domains. You can add और remove domains which DNS setting and troubleshoot domain related issues for more information see domains. यानी कि डोमेन्स के अंदर जाके आप अपना डोमेन का देख सकते हो, वहाँ से डीएनएस रिकॉर्ड को आप चेंज कर सकते हो, ट्रबल शूट कर सकते हो कुछ अगर प्रॉब्लम आती है। उसके बाद बात करें तो what is the admin portals, ठीक है, इसमें बात करते हो लाइसेंसिंग में, तो आप यहाँ पे जाके और लाइसेंस वगैरह असाइन कर सकते हो, यानी कि you can view the details of your subscription and their teams and terms and dates, view the numbers of assigned license and review subscriptions. License में जब आप क्लिक करते हो तो वहाँ से आप रिव्यू कर सकते हो अपने लाइसेंस का, कितने लोगों को असाइन किया है, वो सारे डिटेल्स आपको वहाँ पे शो करेगा। सर्विस सेटिंग की बात करें तो the Office 365 admin center contain links to come commonly used to exchange online services setting as well as password community, uh, community participations and the mobile setting, additional services setting and managed in the Exchange Admin Center, Skype for Business Admin Center and SharePoint Admin Center. Okay, तो गाइज यहाँ पे आप सर्विस सेटिंग में जाके ये सारे चीज़ें कर सकते हो। उसके बाद सर्विस हेल्थ की बात करें, जैसे मैंने आपको बताया तो वहाँ से जाके सर्विस सर्विस का जो हेल्थ आप चेकअप कर सकते हो। रिपोर्ट्स की बात करें तो you can view reports for all your services. The reports are grouped by the services included in your subscription, यानी कि रिपोर्ट्स आप वहाँ से जाके निकाल सकते हो, उसके रिपोर्ट्स व्यूज कर सकते हो। उसके बाद सपोर्ट की बात करें तो you can search for answers, view solutions and common issue when access troubleshooting tools. You can create a new service request online or review existing service request. If you refer to call support, this page including contact informations. यानी कि आप सपोर्ट में जाके वहाँ पे जब कोई टाइप करते हो आप, तो वहाँ वहाँ पे आपको बहुत सारे ऐसे उसके रिलेटेड आपके पास कंटेंट आ जाते हैं, जो अगर आपको लगता है कि ये बेनिफिट है टिकट क्रिएट करने के पहले, तो उससे जाके अपनी प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर सकते हो। एंड परचेज एंड सर्विसेज की बात करें तो परचेज एडिशनली सब्सक्रिप्शन, यानी कि आप जाके यहाँ से अपना सब्सक्रिप्शन परचेज कर सकते हो। अब बात करें हैंडलिंग योर यूजर्स की बात करें तो आप यहाँ पे जाके अपना यूजर्स को हैंडल कर सकते हो, ऐड यूजर कर सकते हो। ऐड यूजर कैसे होगा, आप देखिए एडमिन पोर्टल पर जाना है आपको, ऐड यूजर में, एक्टिव यूजर में जाना है, उसके बाद ऐड करना है।
ऐड न्यू यूज़र की बात करें तो यहाँ पे सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे फॉर्म सारे फिलअप करने हैं आपको, उसका name, last name, display name and users name. उसके बाद से आपको कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन में आपको जाके यहाँ पे उसकी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन भरना है। ये ऑप्शनल है, आप भर सकते हो, अदरवाइज नहीं भी भर सकते हो। उसके बाद बात करें यहाँ पे रोल्स की, तो यहाँ से आप रोल्स उसके असाइन कर सकते हो कि एडमिन का रोल रहेगा, ये नॉर्मल यूजर्स है या फिर बिलिंग एडमिनिस्ट्रेटर है, कौन सा यूजर्स है वो आप यहाँ पे लगा सकते हो। उसके बाद यहाँ पे लाइसेंस की बात करें तो लाइसेंस यहाँ पे असाइन कर सकते हो उस, उस यूजर का। तो गाइज यही एक छोटा सा ओवरव्यू है। मैं वीडियो क्रिएट करने के पहले मैं थोड़ा सा माइक्रोसॉफ्ट के ओवरव्यू देना चाहता था, तो बेसिकली यही है। और गाइज अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें ताकि नेक्स्ट आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज़ में, ओके। और मेरा पहला वीडियोज होगा Office 365 एडमिन सेंटर के रिलेटेड। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट में। Thank you, thanks for watching.